क्या हम यूनिवर्स में अकेले हैं? अगर हाँ, तो क्यों? अगर नहीं, तो एलियन सब तक हमें क्यों नहीं मिल पाए? या वो हमें क्यों नहीं ढूंड पाए? सवाल ये छोटा है, लेकिन इसका उत्तर काफी बड़ा और कन्फ्यूजिंग है. तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं. ये अब्जवेबल यूनिवर्स करीब चौदा सो करोड साल पुराना हैं, और दोला करोड से ज़ादा गेलेक्सी हैं, जिनमें लगबग इतने स्टार्ज हैं. साइंटिस्ट के अनुसार हमारी मिलकी वे गेलेक्सी में ही हजार करोड से ज़्यादा पृत्वी जैसे प्लैनेट्स हैं, वो भी अपने स्टार से नॉर्मल डिस्टेंस पर, यानि हैविटेबल जोन में. इन संख्या को देखकर ये सोचना काफी मुश्किल है कि यूनिवर्स में हम अकेले हैं, तो इसलिए हम कुछ थियोरीज आपको बताएंगे जिससे एलियन रिसर्च के बारे में आपको सब जानकारी मिल जाएगी. सबसे पहले थियोरी आती है रियर अर्थ की. मतलब हम यूनिक हैं. इनसान जैसी कॉंप्लेक्स इंटेलिजन्स का होना बहुत रियर है. ऐसा कहीं और दिखना बहुत ज़्यादा रियर है और हम अनोखे हैं. दूसरी थियोरी आती है दे गईयन बोटलनेक थियोरी. डॉक्टर अधित्य चोपडा की ये थियोरी बताती है कि सब एलियन्स मर गए हैं. कोई जिन्दा नहीं है. इससे पहले कोई इंटेलिजन्ट लाइफ अपने हैबिटेबल प्लैनेट पर उभरती, वहाँ सब कुछ नश्ट हो चुका था और आगे ग्रोथ नहीं हो पाई. अगली आती है डॉक्टर पीटर बहरूजी की अल्ली बड थियोरी. इसका मतलब हमें हैट स्टार्ट मिली हुई है. हमारी प्रित्वी यूनिवर्स में जल्दी आ गई है. कहते हैं यूनिवर्स में आखरी स्टार को अब काफी टाइम है. अब एस्ट्रोनॉमर लॉर्ड मार्टिन रीस की थोड़ी अलग थियोरी बताते हैं. इसके अनुसार जरूरी नहीं कि एलियन्स हमारी तरह बायलोजिकल बिंग्स हो. ऐसा भी हो सकता है कि वो नॉन कार्बन बेस्ट के एलियन्स हो. यानि मशीन्स की तरह नॉन और्गैनिक क्रेचर्स. ये थियोरी तो साइंस फिक्षन ही लग रही है और होनी ही चाहिए क्योंकि ऐसा होना लगबग असंभव ही है. आखिर हम ढून कि इसको रहे हैं? इसके लिए दो कंसेप्ट आते हैं अब. ग्रेट फिल्टर और ग्रेट साइलेंस. ग्रे लिए ये फिल्टर हमारे पीछे है और हम इंसान इसको क्रॉस कर गए हैं. इसको क्रॉस करना यानि हम कई बाधाओं को क्रॉस कर गए हैं और फाइनली इंटेलिजेंट लाइफ में इवाल्व होकर इस प्रित्वी पर रहने लगे हैं. वैसे तो इस बात की कोई पुष्ची नहीं है कि लिविंग बिंग्स कहां से आये हैं. कुछ के अनुसार जिवित प्राणी वा हर जगा होंगे जहां प्लैनेट हैबिटेबल होगा और कुछ कहते हैं कि सिर्फ अर्थ ही यूनीक है जहां पर जीवन है और कहीं नहीं है. इसी में अगली चीज है complex animal cells का evolution. एक बर क कुछ ऐसा cellular chemistry का evolution हुआ होगा जिससे animal life का जन्म हुआ होगा हर बैक्तिरिया का planet पर evolution हुआ होगा लेकिन बायचांस अर्थ पर ये evolution इतना complex होता गया कि जिससे इंसान बना यानि intelligence बनी और हमने great filter क्रॉस कर लिया. दूसरा case आता है कि great filter हमारे आगे हैं और दिरे दिरे हम इस के नजदीक आ रहे हैं अगर life आई है तो उसका किसी भी तरह खतम होना निश्चित है यूनिवर्स के सारे जिवित प्रानी का अंत हो गया होगा जैसे कोई killer asteroid आया होगा solar flare होगी supernova हुआ होगा या gamma race का धमाका अभी तक तो हम लखी रहे हैं लेकिन ऐसा होना तै है कोई सर् वो हमारे लिए great filter होगा जिसके आगे जिन्दगी का अंत निश्चित है अब आते हैं the great silence पे हम जिसको ढूंड रहे हैं उनकी civilization यानि सब भेहता आदी मानौस से super advanced जाती तक हो सकती है reference के लिए humans को ही ले लेते हैं इंसानों ने भाला से start करके अज high tech missiles बना ली हैं इंसानी दिमाग हमेशा से curious competitive resources के लिए लालची और हमेशा आगे बढ़ना चाता है अपने planet को occupy करने में इंसान हमेशा जुटा रहता है तो ऐसा मनना उचेद होगा कि aliens भी अपने planet को occupy कर चुके होंगे और हमारी जैसी ही qualities होंगी अब उनकी technology कैसी होगी और क्या काम करती होगी ये सब हमें सोचनी की जरुद नहीं है कोई जाती कितनी advance है और कितनी प्रगती कर रही है इसका पता energy use से चलता है कि कोई कितनी energy अपने वातर रएंट से निकाल कर use कर सकता है early man ने आग को control करना सिखा पानी और हवा से energy बनाई ग्यान बड़ा और machine बहतर होती गई समुंदर में दफन तेल को निकाल कर energy बनाई और इनसान की शमताई भी बढ़ती गई 1800 से 2015 तक प्रित्वी की अबादी 7 गुना बढ़ गई है और energy use 25 गुना ये process future में आगे बढ़ता रहेगा और इनी facts को लेकर एक scientist निकोलाई कारदशेव ने इन civilizations के लिए categories बनाई ये scale civilization के energy use के according rank करता है इनको चार categories में रखा गया है type 1 civilization अपने planet की available energy को use कर सकते हैं हम इसी category में आते हैं type 2 civilization अपने star और planet की system की energy को use कर सकते हैं type 3 अपने galaxy की energy को use कर सकते हैं और type 4 multiple galaxies की energy को इन categories में इतना ज्यादा difference है जैसे एक end colony को developed city से compare किया जाए चीटियों के लिए हम इतने complex और शक्तिशाली होंगे जिसको वो सोच भी नहीं सकते इसलिए इन category को और तोड़ देते हैं और type 0 से type 1 की बात करते हैं जैसे हम radio signal space में भेशते हैं और अगर आदी मानव जैसी civilization कहीं होगी और वो signals नहीं भेज रहे होंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि वो मौजूद भी हैं या नहीं लेकिन अगर वो signals भेशते भी होंगे तो उस से इतनी help नहीं होगी यूनिवर्स के scale में मानवता लगबग invisible है हमारे signals 200 light years तक जा सकते हैं लेकिन ये number तो milky way galaxy का छोटा सा हिस्सा है और कुछ light years बाद signals noise में बदल जाते हैं और इसको identify करना impossible होता है कि ये signal किसी intelligent species ने बेजा है मानवता अभी 0.75 के level पर है हमने अपना planet बदल दिया और लगबग 100 साल में हम type 1 में आ जाएंगे इनसान हमेशा expansion के लिए उत्सुक रहता है और पित्वी के आगे भी देखता है अगला step होगा moon base फिर mars base और mars को रहने लाइक बनाना इन सब के साथ civilization बढ़ेगी और इनके लिए energy use भी एक point आएगा जब हम अपने sun की पूरी energy यूज कर पाएंगे और तब हमारे पास unlimited energy source होगा इससे हमें पूरे planet system का control मिल जाएगा और हम type 2 केटेगरी में आ जाएंगे अगर तब भी इनसान उत्सुक या लालची होगा तो और दूर जाने की सोचेगा यानि दूसरे stars पर दरसल type 3 कैसी होगी ये imagine करना हमारी सोच से उपर है शायद उन्होंने नई physics की खोज कर ली होगी शायद वो light की speed से भी टेज टेवल करते होंगे हम अभी cheatी हैं जो type 3 को समझने की कोशिश कर रहे हैं शायद type 3 इतनी advance होगी कि वो हमसे संपर्क ही नहीं बनाना चाहते होंगे और ignore करते होंगे कुछ scientist कहते हैं कि type 4 और 5 की civilization भी हो सकती है जिनका area galaxies के group में फैला हुआ है और तो और एक type omega civilization भी हो सकती है जिनका control पूरे universe पर हो और वो ही universe के creator हो वो कैसे दिखते होंगे या उनका कैसा रूप होगा वो हमारी सोच के आगे है अगर ये theory सही है तो type 3 या उससे उपर की कोई civilization होती तो उनका influence हमें जरूर पता चलता उनकी कोई न कोई activity का सबूत जरूर दिखता लेकिन ऐसा कुछ नहीं मिला और शायद type 2 से उपर कोई है ही नहीं हमें जिनकी तलाश है वो होंगे type 1 से type 2.5 तक वो भी दूसरी intelligent life की खोज में होंगे और संपर्क बनाने में हिलगे होंगे शायद ये सारी theory ही गलत हो type 2 का मतलब कुछ अलग ही हो और मानवता अभी नदान हो ऐसा कुछ समझने के लिए अभी तक तो हमें कोई नहीं मिला अभी तो खोज start भी नहीं हुई शायद alien intelligence हमारी technology से काफी दूर हो और उनसे संपर्क बनाने में काफी time हो या तो हम उन्हें ढून लेंगे या वो हमें जब भी ऐसा होगा वो दिन काफी exciting होगा तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस topic पर हमें comment में जरूर बताएं काफी कर दोस्तों आपका कहना हो